तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कप्तान उपकप्तान की धमाकेदार वीडियो आ गई। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं राजस्थान रॉयल्स वर्सेस दिल्ली कैपिटल्स के बीच में मुकाबला होने वाला है। अब दोस्तों आज बताएंगे कि कौन सी टीम जीतने वाली है और कौन सी टीम हारने वाली है। और दोस्तों दोनों ही टीम में दोस्तों अगर आप लोग dream 11 से लाखों करोड़ों रुपए कमाना चाहते हैं, प्रेडिक्शन में दोस्तों कप्तान कप्तान फंसाना चाहते हो, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो पर आपको ऐसी ऐसी चीजें पता चलेंगी कि आपको दोस्तों पूरे यूट्यूब पर कोई नहीं बता रहा होगा। तो दोस्तों अगर आप लोग dream 11 से पैसा कमाना चाहते हो तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और हर एक बात को इंपॉर्टेंट दोस्तों बहुत ही ज़्यादा आप सबके लिए। दोस्तों यहाँ पे हर लोग हर दिन लाखों करोड़ों रुपए कमा रहे हैं और दोस्तों ये कप्तान उपकप्तान फंसाने का फार्मूला है दोस्तों अपने dream 11 की टीम में। अगर आप लोग दोस्तों इस वीडियो को देखेंगे तो आपको 100% नहीं 500% मैं गारंटी लेता हूं कि कप्तान उपकप्तान दोस्तों इसी वीडियो से आपको मतलब खेलते हुए ड्रीम टीम में दिखाई देंगे। और मैं दोस्तों आपको प्रूफ के साथ दिखाऊंगा कि आखिरकार मेरे टीम में किस प्रकार से कप्तान उपकप्तान फंसते हैं। तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, पूरा प्रूफ के साथ दिखाऊंगा दोस्तों। ऐसी बात नहीं है कि मेरे टीम में नहीं फंसते और किस प्रकार से मैं आपको दोस्तों यहाँ पे बहुत सारा पैसा जीत चुका हूं। तो आप लोग भी दोस्तों कप्तान उपकप्तान की धमाकेदार ट्रिक का कंसेप्ट समझिए। हर एक मैच में आपको ये वीडियो मिलता है। राजस्थान वर्सेस दिल्ली का आज मुकाबला है, तो जबरदस्त तरीके से दोस्तों कप्तान उपकप्तान आप लोग बना सकते हैं और कप्तान उपकप्तान बना करके दोस्तों लाखों रुपए कमा सकते हैं। जब तक आप लोग dream 11 में कप्तान उपकप्तान नहीं बना पाते तब तक आप लोग दोस्तों dream 11 में फूटी कौड़ी नहीं जीत पाएंगे। आप कितनी भी बड़ी टीम क्यों ना बना ले, कितनी अच्छी टीम क्यों ना बना ले, चाहे आप किसी भी खिलाड़ी को अपने टीम में ले लें, बट दोस्तों जब तक आप लोग कप्तान उपकप्तान नहीं बना पाएंगे, चाहे वो दिल्ली से बने चाहे राजस्थान से बने। अब दोस्तों पहले बात कर लेता हूं कि यहाँ पे दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से या राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज के जो खिलाड़ी हैं जो कप्तान उपकप्तान बन सकते हैं वो कौन कौन से खिलाड़ी हैं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं राजस्थान रॉयल्स की तरफ से आज के मेन मुख्य खिलाड़ी कौन कौन से हैं। तो दोस्तों आज के मुख्य खिलाड़ी जो है जहाँ पे देख सकते हैं यशस्वी जायसवाल है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं कौन है, यशस्वी जायसवाल है, जो कि इंपॉर्टेंट खिलाड़ी आज के मैच के लिए जो राजस्थान रॉयल्स की तरफ से कप्तान बन सकते हैं। वहीं दोस्तों जोस बटलर दूसरे नंबर पर आते हैं, ये भी राजस्थान रॉयल्स की तरफ से कप्तान बन सकते हैं। और संजू सैमसन पिछले मैच में कप्तान बने थे, क्या इस मैच में कप्तान बनेंगे या नहीं बनेंगे इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और देख सकते हैं ध्रुव जुरैल, ये भी दोस्तों यंग बल्लेबाज है, बहुत ही अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं आज के मैच में। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ट्रेंट बोल्ट, ट्रेंट बोल्ट भी आपको 2-3 विकेट निकाल सकते हैं, 3 विकेट निकाल दे दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की तरफ से कप्तान बनने के हकदार हो सकते हैं। यजुवेंद्र चहल भी दोस्तों आपको 2-3 विकेट आराम से निकाल सकते हैं और संदीप शर्मा भी दोस्तों 2-3 विकेट निकाल सकते हैं। तो ये दोस्तों आपको रहे दोस्तों Yashasvi Jaiswal, Jos Buttler, Dhruv Jurel, Trent Boult आज के ये दोस्तों कप्तान कप्तान बनने के प्रबल दावेदार है। वही दोस्तों अगर राजस्थान रॉयल्स की तरफ से बात की जाए कि कौन कौन से खिलाड़ी जो आज के कप्तान, वो दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से बात करें जो कौन कौन से खिलाड़ी आज कप्तान कप्तान बनने के प्रबल दावेदार हैं, तो दोस्तों डेविड वार्नर दिल्ली का दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से पहले नंबर पर बल्लेबाज है, जो कि कप्तान कप्तान बनने के प्रबल दावेदार हैं।
उसके बाद दोस्तों मिशेल मार्श आते हैं, ये खिलाड़ी भी दोस्तों आपको dream 11 की टीम में कप्तान उपकप्तान बनने के आज का प्रबल दावेदार है। उसके बाद दोस्तों शाई होप विकेट कीपर, ये खिलाड़ी भी आपको dream 11 में कप्तान कप्तान बनते हुए दिखाई दे सकता है। अब दोस्तों ऋषभ पंत की बात की जाए तो ऋषभ पंत भी दोस्तों एक ऐसे खिलाड़ी हैं दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से, ये खिलाड़ी भी दोस्तों एक तरफा आपको विनिंग दिलवा सकता है, जबरदस्त तरीके से प्रदर्शन कर सकता है। आज के मैच के लिए बहुत ही बेस्ट खिलाड़ी। अक्षर पटेल दोस्तों पिछले मैच में ड्रीम टीम में नहीं आए थे, इस मैच में जरूर दोस्तों कप्तान उपकप्तान बनने के हकदार रहेंगे। गेंदबाजी और बैटिंग से दोनों तरफ से आपको प्रदर्शन कर सकते हैं। वही दोस्तों कुलदीप यादव आपको दोस्तों तीन से दो तीन विकेट निकाल करके दोस्तों आपको ड्रीम टीम में आ सकते हैं। और रिसेंट पिछले मैच में दोस्तों खलील अहमद वाइस कैप्टन बने तो दोस्तों तीन विकेट इन्होंने चटकाया था। तो अब दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से आपने सभी खिलाड़ियों को देख लिया कि कौन कौन से खिलाड़ी कप्तान उपकप्तान बनने के प्रबल दावेदार है। अब इन खिलाड़ियों में दोस्तों अगर हम बात करें कि आज में दोस्तों आप लोग कप्तान उपकप्तान बनाने में क्या क्या गलतियां करते हैं, तो गलती नंबर एक होती है दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि आप लोग दोस्तों कभी भी किसी खिलाड़ी को आप लोग dream 11 की टीम में लेते हैं तो उसके साथ में आपको क्या करना है, उसके साथ में दोस्तों यही करना है कि वो खिलाड़ी होना चाहिए dream 11 की टीम में जिसको आप कप्तान उपकप्तान बनाते हैं। ये दोस्तों जो डाटा है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, ये सिलेक्शन परसेंटेज है दोस्तों, ये राजेश ये देख सकते हैं आप लोग, ये सिलेक्शन परसेंटेज है यहाँ पे दोस्तों आपको दिखाई दे रही है, ये कप्तान का सिलेक्शन परसेंटेज है और ये वाइस कैप्टन का सिलेक्शन परसेंटेज है। वह दिल्ली की तरफ से देख सकते हैं हर खिलाड़ी का सिलेक्शन परसेंटेज कितना ड्रीम टीम में कौन सा खिलाड़ी है ड्रीम टीम में सिलेक्शन परसेंटेज है, और दोस्तों कप्तान के लिए दिल्ली की तरफ से कौन कौन से खिलाड़ी का कितना सिलेक्शन परसेंटेज है, वाइस कैप्टन के लिए कौन कौन से खिलाड़ी का कितना सिलेक्शन परसेंटेज है। तो दोस्तों यहाँ पे हर एक चीज लेकर के आता हूँ, पूरा डाटा के साथ में, तथ्य के साथ में बात करता हूँ, ऐसे दोस्तों कोई हवा हवाई बात नहीं करता हूँ। अगर दोस्तों आज का ये वीडियो पसंद आ रहा हो आप लोगों को, अगर दोस्तों टाइम नहीं तो आप लोग इस वीडियो को डेढ़ गुना स्पीड करके आराम से देख सकते हैं, वीडियो बहुत ही अच्छा चलेगा आप लोगों को। डेढ़ गुना स्पीड में आपको जल्दी जल्दी समझ में भी आ जाएगा और आपका टाइम भी ज़्यादा वेस्ट नहीं किया जाएगा। जबरदस्त तरीके से आप लोग यहाँ पे तेज स्पीड करके दोस्तों इस वीडियो को देखेंगे तो आपको ज़्यादा ही आनंद आएगा। डेढ़ गुना स्पीड करना है। अब दोस्तों यहाँ पे सभी खिलाड़ियों का पूरा डाटा रखा है, पूरा बात करेंगे सेफ टीम में कौन कप्तान बनेगा, रिस्की टीम में कौन वाइस कैप्टन बनेगा, पूरी जानकारी मिलने वाली दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं। अगर दोस्तों हम बात कर लेते हैं यहाँ पे दोस्तों पहले आपको मैं तीन बातें बताना चाहता हूं कि दोस्तों अगर आप लोग विकेट बल्लेबाज से किसी खिलाड़ी को कप्तान बनाना चाहते हैं तो उस बल्लेबाज को आपको कप्तान बनाना है। देखिएगा दोस्तों यहाँ पे अगर मैं लिख के बताना चाहूँ दोस्तों, उस बल्लेबाज को अगर आप लोग किसी बल्लेबाज को कप्तान बनाना चाहते हैं तो उस बल्लेबाज को कप्तान बने जो सत्तर सत्तर अस्सी रन मार सके, मतलब सत्तर प्लस रन मार सकता है, उसी बल्लेबाज को आपको क्या बनाना है, कप्तान बनाना है। अगर दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से आप किसी खिलाड़ी को कप्तान उपकप्तान बनाना चाहते हैं, किसी भी खिलाड़ी को ऑलराउंडर सेक्शन से, तो दोस्तों आपको कम से कम वो तीस रन बना दे वो ऑलराउंडर और दो विकेट झटक दे।
दो विकेट झटक दे तभी उस ऑलराउंडर को कप्तान या उपकप्तान बनाना। अगर दोस्तों वहां पे कोई भी ऑलराउंडर को आप कप्तान उपकप्तान बनाते हैं जो दो विकेट नहीं ले सकता और तीस प्लस रन नहीं बना सकते तो उसको कप्तान मत बनाना। अगर दोस्तों गेंदबाज से आपको कप्तान बनाना है तो दोस्तों कम से कम वो तीन विकेट दे दिलवा सके या चार विकेट दिलवा सके तभी उसको आप लोग कप्तान उपकप्तान ट्राई करना। नहीं तो दोस्तों आप लोग कोई मतलब नहीं, कप्तान उपकप्तान सिर्फ और सिर्फ रिस्क ही रहेगा आपके जीवन में, हमेशा कप्तान उपकप्तान आपके हाथ से निकलते जाएंगे। तो आप लोग कभी भी कप्तान उपकप्तान नहीं फंसा सकते अगर इन तीन बातों का ध्यान नहीं रखा तो। आपको अगर कप्तान उपकप्तान फंसाना तो इन तीन बातों को आपको ध्यान रखना ही पड़ेगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं कि यहाँ पे दोस्तों जो हमने बता दिया है, अब दोस्तों यहाँ पे बात करें कि अगर राजस्थान रॉयल्स की तरफ से कौन कौन से खिलाड़ी का कितना सिलेक्शन रेट है, तो दोस्तों चलिए बात कर लेते हैं पूरा डाटा के साथ में। उसके बाद में बात करेंगे दिल्ली का, फिर राजस्थान, फिर सेफ टीम, उप कप्तान कौन कौन से बनाने हैं और हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते हो कि इसी वीडियो को देखने के बाद और किसी वीडियो की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं राजस्थान रॉयल्स बल-, रॉयल्स के दोस्तों यंग बल्लेबाज यशस्वी जायसवाल का सिलेक्शन रेट कितना है, पंचानवे परसेंट सिलेक्शन रेट है यशस्वी जायसवाल का, पंचानवे परसेंट सिलेक्शन रेट है दोस्तों। यहीं पे इनको कप्तान कितने परसेंट लोग बना रहे हैं, अट्ठाईस दशमलव सतहत्तर परसेंट लोग यशस्वी जायसवाल को कप्तान बना रहे हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा सिलेक्शन रेट है। और आपको मैंने हर एक वीडियो में ये चीज़ बताया है कि जब भी कोई खिलाड़ी बड़ा कप्तान कप्तान या कुछ भी दोस्तों किसी खिलाड़ी जो बहुत ज़्यादा दोस्तों यहाँ पे जिसका सिलेक्शन रेट हो जाता है वो ड्रीम टीम में आने के चांस उसके मात्र पंचानवे परसेंट कट जाते हैं और पाँच ही परसेंट बच पाते हैं। तो दोस्तों अट्ठाईस परसेंट सिलेक्शन रेट है, सभी लोग यशस्वी जायसवाल की तरफ जाएंगे और दोस्तों आप लोग अगर दिमाग लगाएंगे तो यशस्वी जायसवाल को अपने टीम में कप्तान नहीं बनाएंगे। हालांकि आज बल्लेबाज बहुत ही खतरनाक है दोस्तों, यशस्वी जायसवाल आज चल सकते हैं, इस वजह से आप लोग कप्तान इनको ट्राई करना, जब ट्राई करना जब आप दो तीन टीम चार टीम लगाते हैं तब। उसके बाद वाइस कैप्टन के तौर पर दोस्तों देख सकते हैं सोलह दशमलव तिरपन परसेंट लोग वाइस कैप्टन चुना सकते हैं, क्योंकि यशस्वी जायसवाल सत्तर अस्सी रन कब मार देंगे पता ही नहीं चलेगा। सोलह दशमलव तिरसठ परसेंट लोग यशस्वी जायसवाल को वाइस कैप्टन बनाना चाहते हैं। और दोस्तों जॉस बटलर की बात करें, पिछले मैच में फ्लॉप थे, ड्रीम टीम से बाहर थे, अठहत्तर परसेंट सिलेक्शन रेट है। देख सकते हैं जॉस बटलर का दस दशमलव बयासी परसेंट लोग इनको कप्तान बना रहे हैं अपने टीम में, देख सकते हैं इनका भी सिलेक्शन रेट काफी ठीक ठाक है और नौ परसेंट लोग वाइस कैप्टन चुन रहे हैं जैसे जोस बटलर का। वही दोस्तों संजू सैमसन की बात की जाए तो देख सकते हैं अट्ठासी परसेंट लोग इनको अपने टीम में सिलेक्ट कर रहे हैं, पंद्रह दशमलव सत्तानवे परसेंट लोग संजू सैमसन को कप्तान बना रहे हैं। पिछले मैच में कप्तान बने थे, इस मैच में भी लोग इनको ले रहे हैं क्योंकि पिछले इसके पिछले मैच में दोस्तों इनका सिलेक्शन रेट उनसठ परसेंट था और बहुत कम लोग ले रहे हैं। और दोस्तों वाइस कैप्टन की बात की जाए देख सकते हैं यहाँ पे नौ दशमलव अट्ठासी परसेंट यहाँ पे सिलेक्शन रेट है संजू सैमसन का वाइस कैप्टन मतलब उप कप्तान के लिए। दोस्तों राजस्थान रॉयल्स के ध्रुव जुरैल विकेट कीपर, ये भी बहुत ही खिला, बढ़िया खिलाड़ी, सत्रह परसेंट सिलेक्शन रेट, इतना ज़्यादा सिलेक्शन रेट नहीं है, फिर भी हमने इसको अपने टीम में कप्तान कप्तान बनाने के लिए ट्रम्प कार्ड खिलाड़ी के तौर पर यूज किया है। सत्रह परसेंट सिलेक्शन रेट आप लोग समझ सकते हैं।
जीरो दशमलव अट्ठाईस परसेंट लोग ध्रुव जुरैल को कप्तान बना रहे हैं, कितना कम सिलेक्शन रेट है। जीरो दशमलव चौवालीस परसेंट लोग वाइस कैप्टन बना रहे हैं। दोस्तों ट्रेंट बोल्ट की बात की जाए, देख सकते हैं ट्रेंट बोल्ट का छियासी परसेंट सिलेक्शन रेट है, दो दशमलव अड़तालीस परसेंट लोग कप्तान बना रहे हैं, पाँच दशमलव चौरानवे परसेंट लोग वाइस कैप्टन बना रहे हैं ट्रेंट बोल्ट को। यजुवेंद्र चहल की बात की जाए, देख सकते हैं यहाँ पे साठ परसेंट सिलेक्शन रेट है यजुवेंद्र चहल का, नौ दशमलव जीरो दशमलव इक्यानवे परसेंट लोग कप्तान बना रहे हैं, एक दशमलव बानवे परसेंट लोग वाइस कैप्टन बना रहे हैं। संदीप शर्मा की बात की जाए तो बारह परसेंट सिलेक्शन रेट है कप्तान टीम में, और दोस्तों जीरो दशमलव बारह परसेंट लोग संदीप शर्मा को कप्तान बना रहे हैं, जीरो दशमलव चौबीस परसेंट लोग वाइस कैप्टन बना रहे हैं। ये रहे दोस्तों राजस्थान के सभी खिलाड़ियों का सूत्र था, फार्मूला था, पूरा डेटा था, सब कुछ बता दिया कि किस खिलाड़ी को कितने परसेंट कप्तान बनाया जा रहा है, कितने दोस्तों वाइस कैप्टन। उसके बाद बात करते हैं दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से, देख सकते हैं दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से दोस्तों आपको दिखाई दे रहे हैं डेविड वार्नर दोस्तों चौरानवे परसेंट सिलेक्शन रेट है और डेविड वार्नर को टीम में दोस्तों तेरह दशमलव अट्ठाईस परसेंट लोग कप्तान बना रहे हैं। तो आखिरकार डेविड वार्नर एक बहुत ही खतरनाक बल्लेबाज है, तभी दोस्तों इतना हाई सिलेक्शन रेट है। पिछले मैच में ड्रीम टीम में भी नहीं थे, ड्रीम टीम में थे बट दोस्तों यहाँ पे आ, मतलब कप्तान कप्तान नहीं बने थे। जीरो दशमलव इक्कीस परसेंट लोग डेविड वार्नर को वाइस कैप्टन बनाना चाहते हैं। मिशेल मार्श की बात की जाए तो इक्यानवे परसेंट लोग मिशेल मार्श को दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज है, पंद्रह दशमलव पंचानवे परसेंट लोग ड्रीम टीम में इनको मतलब कप्तान बना रहे हैं। अपने टीम में दोस्तों पिछले बार ये ड्रीम टीम से भी बाहर थे। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह दशमलव पचास परसेंट लोग मिशेल मार्श को वाइस कैप्टन चुन रहे हैं, छियालीस परसेंट लोग शाई होप को कप्तान चुन रहे हैं, एक दशमलव देख सकते छियालीस परसेंट सिलेक्शन रेट है शाई होप का, एक दशमलव छियालीस परसेंट लोग कप्तान चुन रहे हैं शाई होप को, एक दशमलव संतानवे परसेंट लोग वाइस कैप्टन दोस्तों ट्राई कर रहे हैं। वही दोस्तों बात कर लेते हैं ऋषभ पंत का सिलेक्शन रेट ड्रीम टीम में साठ परसेंट है और दोस्तों ऋषभ पंत को एक दशमलव सतहत्तर परसेंट लोग कप्तान बना रहे हैं, दो दशमलव उनचास परसेंट लोग वाइस कैप्टन बना रहे हैं ऋषभ पंत को। और दोस्तों अक्षर पटेल की बात की जाए तो देख सकते हैं तिहत्तर परसेंट सिलेक्शन रेट अक्षर पटेल का, दो दशमलव जीरो एक परसेंट लोग अक्षर पटेल को कप्तान बना रहे हैं, तीन दशमलव नवासी परसेंट लोग वाइस कैप्टन ट्राई कर रहे हैं। उसके बाद देख सकते हैं कुलदीप यादव का छिहत्तर परसेंट सिलेक्शन रेट है और दोस्तों एक दशमलव छब्बीस परसेंट लोग कुलदीप यादव को कप्तान बना रहे हैं, दो दशमलव पचहत्तर परसेंट लोग वाइस कैप्टन ट्राई कर रहे हैं। खलील अहमद की बात की जाए तो चौबीस परसेंट लोग खलील अहमद को कप्तान बना रहे हैं, दो दस जीरो दशमलव बाईस परसेंट लोग कप्तान बना रहे हैं खलील अहमद को, जीरो दशमलव सत्तावन परसेंट लोग वाइस कैप्टन चुन रहे हैं। अब दोस्तों दोनों टीम के खिलाड़ियों का आपने देख लिया है सिलेक्शन परसेंटेज, कप्तान उपकप्तान। अब दोस्तों इन खिलाड़ियों का स्कोर देख लीजिए पिछले मैच में कितना कितना स्कोर था, क्योंकि बिना स्कोर को आपको कुछ समझ में आने वाली बात है नहीं। दोस्तों राजस्थान रॉयल्स की तरफ से अगर बात की जाए देख सकते हैं यशस्वी जायसवाल ने पिछले मैच में चौबीस रन बनाए, जोस बटलर ने ग्यारह रन बनाए, संजू सैमसन ने बयासी रन बनाए, रियान पराग ने तैंतालीस रन बनाए, सिमरन हेटमायर ने पा-, पांच रन बनाए, ध्रुव जुरैल ने बीस रन बनाए, आर अश्विन ने एक विकेट लिया, ट्रेंट बोल्ट को दो विकेट मिले थे, संदीप शर्मा को एक विकेट मिला, यजुवेंद्र चहल को एक विकेट मिला, नंद्रे बर्गर को एक विकेट मिला। ये रहे दोस्तों राजस्थान के खिलाड़ियों का नहीं।
आपने स्कोर देख लिया जबरदस्त तरीके से। अब दोस्तों दिल्ली कैपिटल्स के पिछले रिसेंट मुकाबले में कितना कितना दोस्तों यहाँ पे खिलाड़ियों का यहाँ पे स्कोर है देख सकते हैं। डेविड वार्नर का यहाँ पे उनतीस पर उनतीस रन बनाए थे, मिशेल मार्श ने बीस रन बनाए थे, शाई होप ने तीस रन बनाए थे, ऋषभ पंत ने अठारह रन बनाए थे, रिकी भुई ने तीन रन बनाए थे, ट्रिस्टन एब्दब दोस्तों पांच रन बनाए थे, अक्षर पटेल ने इक्कीस रन बनाए थे, सुमित कुमार ने बाईस दो रन बनाए थे, अभिषेक पोरेल दोस्तों ये आईपी प्लेयर के तौर पर बत्तीस रन बनाए थे। देख सकते हैं कुलदीप यादव ने दो एक रन बनाए थे, दो विकेट भी झटके थे। ईशांत शर्मा ने दोस्तों यहाँ पे एक विकेट झटका था, खलील अहमद ने दो विकेट झटके थे। ये दोस्तों खिलाड़ियों को आपने रिसेंट में स्कोर देख लिया कि कौन से टीम के किस बल्लेबाज ने कितना यहाँ पे स्कोर है दोस्तों, और उनका सिलेक्शन रेट भी यहाँ पे आप लोग पास करके देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आज कप्तान उपकप्तान आप लोग किसको बना सकते हैं, कौन सा खिलाड़ी जो आपके टीम में कप्तान उपकप्तान बनने का प्रबल दावेदार है। तो दोस्तों हम यहाँ पे लेना चाहेंगे उस खिलाड़ी को कप्तान जो दोस्तों पिछले मैच में जबरदस्त तरीके से प्रदर्शन नहीं कर पाया। बहुत से लोग ले जा रहे हैं, जो खिलाड़ी प्रदर्शन कर रहा था उस खिलाड़ी को लोग कप्तान कप्तान ट्राई कर रहे हैं। तो दोस्तों हम यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जबरदस्त तरीके से कप्तान बनाना चाहते हैं, किसको कप्तान बनाना चाहते हैं दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को दिखाना चाहते हैं जबरदस्त तरीके से। यहाँ पे जो कप्तान बनने वाले दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों आप लोगों को दिखा रहे हैं, सबसे पहले हम जोस बटलर को कप्तान बनाएंगे। जोस बटलर को दोस्तों यहाँ पे कप्तान बनाएंगे सेफ टीम के लिए। जोस बटलर को कप्तान बनाएंगे, जोस बटलर को ये दोस्तों हमने कप्तान बना दिया जोस बटलर को। अब दूसरा हमारा सेफ टीम के लिए कप्तान कौन होगा दोस्तों, दूसरा हमारा सेफ टीम के लिए कप्तान होगा <clears throat> अक्षर पटेल। किसको बनाएंगे? अक्षर पटेल। अक्षर पटेल को दोस्तों हम यहाँ पे कप्तान के तौर पर ट्राई कर रहे हैं। दिल्ली के दोस्तों ऑलराउंडर है, ये खिलाड़ी भी आपको गेंदबाजी और बैटिंग से प्रदर्शन करके दे सकता है। और दोस्तों दो देख सकते हैं यहाँ पे कप्तान बना दिया दोस्तों। अब हम वाइस कैप्टन किसको ट्राई कर सकते हैं आज के मैच के लिए दोस्तों, तो वाइस कैप्टन दोस्तों हम यशस्वी जायसवाल को ट्राई करेंगे। वाइस कैप्टन के तौर पर यशस्वी जायसवाल को ट्राई करेंगे, यशस्वी जायसवाल को ट्राई करेंगे दोस्तों। देख सकते हैं यशस्वी जायसवाल को वाइस कैप्टन। और दोस्तों यहाँ पे वाइस कैप्टन के तौर पर हम सेफ टीम में किसको ले जाना चाहेंगे, सेफ टीम में दोस्तों हम <clears throat> लेने जाना चाहेंगे दोस्तों यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं ट्रेंट बोल्ट को ट्राई करेंगे वाइस कैप्टन के तौर पर। ट्रेंट बोल्ट को वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई करेंगे दोस्तों दूसरी टीम में ट्रेंट बोल्ट को, जिसमें दोस्तों अक्षर पटेल कप्तान। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों आपको देख सकते हैं यशस्वी जायसवाल, जोस बटलर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं एक और यहाँ पे दोस्तों डेविड वार्नर को आप लोग <clears throat> या दोस्तों यहाँ पे डेविड वार्नर को क्या बना सकते हैं, डेविड वार्नर को कप्तान बना सकते हैं। तीसरा दोस्तों कॉम्बिनेशन कप्तान का डेविड वार्नर को आप लोग कप्तान बना सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं वाइस कैप्टन किसको ट्राई कर सकते हैं दोस्तों, वाइस कैप्टन के तौर पर आप लोग दोस्तों यहाँ पे ऋषभ पंत को ट्राई कर लेना, ऋषभ पंत को, ऋषभ ऋषभ पंत को दोस्तों ट्राई कर लेना वाइस कैप्टन के तौर पर। ऋषभ पंत आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकते हैं वाइस कैप्टन के तौर पर। तो दोस्तों आपने देख लिया सब टीम के लिए तीन तीन कॉम्बिनेशन दोस्तों छह कॉम्बिनेशन होते हैं, सबसे ज्यादा लोग छह टीम लगाते हैं ग्रैंड लीग के लिए। तो यहाँ पे सेफ के लिए दोस्तों यहाँ पे देखते हैं जोस बटलर को आप लोग एक में कप्तान बनाना, यशस्वी जायसवाल को वाइस कैप्टन, दूसरे में अक्षर पटेल को कप्तान बनाना, ट्रेंट बोल्ट को वाइस कैप्टन, डेविड वार्नर को कप्तान बनाना, ऋषभ पंत को वाइस कैप्टन। ये दोस्तों सेफ खिलाड़ी हो गए। अब दोस्तों चलिए रिस्की खिलाड़ियों की बात करते हैं कि आज के मैच में किस किस को कप्तान ट्राई किया जा सकता है।
तो दोस्तों रिस्की खिलाड़ी की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आप लोग दोस्तों देख सकते हैं फिर से एक बार हम संजू सैमसन के ऊपर रिस्क ले रहे हैं कप्तान बनाने का। पिछले मैच में कप्तान थे तो संजू सैमसन बनेंगे नहीं, बट दोस्तों हम रिस्क ले रहे हैं संजू सैमसन को कप्तान बनाने का। तो संजू सैमसन को कप्तान बनाना दोस्तों रिस्की टीम में। और वाइस कैप्टन किसको ट्राई कर सकते हैं? वाइस कैप्टन दोस्तों हम यजुवेंद्र यजुवेंद्र चहल को ट्राई करेंगे। यजुवेंद्र चहल को यजुवेंद्र चहल को ट्राई करेंगे। ये खिलाड़ी दोस्तों आपको ड्रीम टीम में जगह बना सकता है। यजुवेंद्र चहल को आप लोग वाइस कैप्टन के तौर पर ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर बात की जाए, देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों दूसरा कॉम्बिनेशन कप्तान उपकप्तान के लिए मिशेल मार्श को दोस्तों हम लोग कप्तान बनाएंगे। मिशेल मार्श को कप्तान बनाएंगे जो कि रिस्की है, पिछले मैच में ड्रीम टीम में ही नहीं थे, तो मिशेल मार्श को हम लोग कप्तान बनाएंगे, यहाँ पे देख सकते हैं। और वाइस कैप्टन के तौर पर दोस्तों यहाँ पे अगर बात की जाए तो दोस्तों बना सकते हैं किसको, वाइस कैप्टन के तौर पर दोस्तों हम यहाँ पे बनाएंगे जोश बटलर को। जोश बटलर को वाइस कैप्टन के तौर पर बनाएंगे, जो कि दोस्तों पिछले मैच में जबरदस्त प्रदर्शन नहीं किए। दोनों खिलाड़ी रिस्की हैं और दोनों ही खतरनाक बल्लेबाज हैं। और दोस्तों तीसरे नंबर पर हम बनाना चाहेंगे यहाँ पे कप्तान किसको बनाना चाहेंगे, कप्तान दोस्तों हम बनाना चाहेंगे यहाँ पे अगर बात कर लेते हैं <clears throat> रिस्की दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों हम बताना चाहेंगे ध्रुव जुरैल है, जैसे कि ध्रुव जुरैल को आप लोग दोस्तों यहाँ पे कप्तान बना सकते हैं। ध्रुव जुरैल को आप लोग कप्तान बना सकते हैं। ध्रुव जुरैल दोस्तों देख सकते हैं ये खिलाड़ी भी आपको ड्रीम टीम में खेलता हुआ दिखाई देगा। और साई होप को दोस्तों यहाँ पे वाइस कैप्टन ट्राई कर लेंगे। साई होप को वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। साई होप को जगह पर आप लोग दोस्तों किसको ट्राई कर सकते हैं, कुलदीप यादव को भी ट्राई कर सकते हैं वाइस कैप्टन के तौर पर। कुलदीप यादव को भी ट्राई कर सकते हैं वाइस कैप्टन के तौर पर आप लोग दोस्तों साई होप की जगह पर, अगर आपको साई होप दोस्तों रन नहीं बनाते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो आज के मैच के लिए दोस्तों जबरदस्त तरीके से हमने कप्तान उपकप्तान का सिलेक्शन रेट बताया आप लोगों के लिए। जबरदस्त तरीके से सभी खिलाड़ी यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है यही में दोस्तों आपको कप्तान उपकप्तान बनते हुए दिखाई देंगे। और दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। इतनी जबरदस्त तरीके से दिल्ली वर्सेस राजस्थान के मुकाबले में दोस्तों आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जय श्री राम लिखना जरूर न भूलें दोस्तों। और आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके जय श्री राम जरूर लिखें। और लिंक में दोस्तों डिस्क्रिप्शन टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, वहां पर आपको दोस्तों हर एक चीज़ का प्रूफ मिलेगा जबरदस्त तरीके से। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं फिर आपको अगले वीडियो में।